लड़की के चहरे पर उग रहे हैं पौदे बांगला देस में ये मस्जे सहाना खातून के चहरे और कानों पर उबर रहे हैं डॉक्टरों के अनुसार ये लड़की ट्रीमेंसिंड्रोम यानी एपिडर्मो डिस्प्लासिया वेरुसी फोर्मिस नाम की एक स्किन डिसीज से पीडित है दुनिया भर में 6 से भी कम लोग है जो इस बीमारी का शिकार है लेकिन अब तक कोई महिला इसकी शिकार नहीं थी सहना के पिता मोहमत सा जहां उत्तरी बांगलादेश के एक गाव में मजूरी करते हैं वो बताते हैं कि लगबग चार मेने पहले उनकी बेटी के चेहरे पर पहली बार ऐसा मस्सा उबरा उस वक्त उन्होंने ज्यादा चिंता नहीं की लेकिन जब वो तेजी से बढ़ने लगा तो वो इलाज के लिए सहना को ढ़ाका लेकर आए मुहमत चार जहां ने बताया कि जब मेरी बेटी 6 साल की थी तब उसकी मा गुजर गई मैं दुआ कर रहा हूँ कि मेरी सुन्दर बेटी जल्दी ठीक हो जाए डॉक्टरों का कहना है कि सहना कि ये बिमारी अभी तक ज्यादा आगे नहीं बड़ी है और उम्मीद है कि वो जल्दी अच्छी हो जाएगी इसी अस्पताल में अब्दुल बाजंदार नाम के एक मरीज की इसी बिमारी का इलाज हो रहा है उनकी 16 बार सरजुरी हो चुकी है अब्दुल के हातों और पेरों में इस तरह के कहीं ज्यादा बड़े मस्ते निकलते हैं अब्दुल बिमाई से पीरित पहले इंसान है